72.4 एजुकेशन में एक बार फिर से आप सभी का हारदी का भी नंदन है फ्रेंड्स क्रिसी से रिलेटेड कुछ और प्रस्णों पर आज चर्चा करते हैं पहला प्रस्ण है निम लिखित में से कौन सी फसल बराग घाटी की महत्पूर फसल है और प्रस्ण है प्रस्ण चाय गन्ना कपास तो फ्रेंड्स असम में बरा घाटी पड़ती है और यह बरा घाटी चाय की क्रिसी है तू बहुत फेमस है तो दोस्ता विकल्प इसका चाय होगा अगले प्रस्ण की ओर चलते हैं अगला प्रस्ण है भारत का सबसे बड़ा रबर उत्पादक राज है पहला विकल्प आंद्रप्रदेश दूसरा करनाटक तीसरा केरल चौधा तमिलनाडू तो फ्रेंड्स सबसे अधिक यदि देखा जाए तो रबर उत्पादन केरल में लगबग देश का सतर परसेंट केरल में उत्पादित होता है जबकि दूसरे इस्थान पे त्रिपूरा तीसरे पे करनाटक और चौथे पे तमिलनाडू आता है तो इसका तीसरा विकल्प केरल होगा अगला प्रस्ट है भारत के किस राज में कहवा रबर और तमबाखू सभी की क्रिशी की जाती है अप्संस है आंद्र प्रदेश, दिहार, मद्र प्रदेश, केरल तो फ्रेंट्स यदि कहवे की बात की जाए तो देश में सबसे अरधिक करनाटक में कहवा उत्पादित होता है इसके पस्चात केरल, तमिलनाडू, आंद्र प्रदेश, उडिसा में केरल के स्थान पर जो है करनाटक केरल के साथ साथ क्रिशी होती है जबकि रबर की चर्चा की जाए प्रमुख रबर जो है केरल, तमिलनाडू, करनाटक, त्रिपूरा, करनाटक, त्रिपूरा, असम में होती है और तंबाखू की यदि चर्चा की जाए तो करनाटक, बिहार, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट, राज्यों में की जाती है तो सब में यदि देखा जाए, तो करनाटक कॉमन है, तो यदि देखा जाए तो इसका आंसर होगा करनाटक, जो विकल्प में नहीं दे रखा गया है तो करनाटक आंसर होगा, अगले प्रश्ट की ओर चलते हैं अगला प्रश्ट है, भारत में बागानी क्रिसी के अंतरगत उगाए जाने वाली मुख फसल है चाए, रबर, नारियल, कहवा, दोसरा विकल्प है, चाए, रबर, सूर्मुखी, सोया बेन, देखा जाए तो ये बागानी फसले नहीं है चाए, केला, अंगूर, तो इसमें भी बागानी फसले नहीं है, नारियल है जबकि चाए है चाए, रबर, नारियल, बागानी फसल, सोया भी नहीं है तो परियुक्त पहला विकल्प ही सबसे उप्युक्त है, चाए, रबर, नारियल, कहवा नेस्ट प्रस्ट की ओर चलते अगला प्रस्ट भारत में तंबाखू का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य है विकल्प है गुजरात, आंद प्रदेश, करनाटक, मद प्रदेश तो वर्तमान आकणों के अनुसार गुजरात पहले इस्थान पे है, इसके पश्चात आंद प्रदेश का दूसरा इस्थान आता है वा उत्तर प्रदेश का तीसरा इस्थान होगा तो प्रश्ट के अनुसार पहला गुजरात आंसर होगा नेस प्रश्ट की और चलते हैं अगला प्रश्ट ने भारत में नारियल का सबसे बड़ा उत्पादक राज है आंद्रप्रदेश, करनाटक, केरल, तमिलनाडू तो यदि फ्रेंड्स बात की जाए केरल की तो केरल में लगबग 30.50% नारियल का उत्पादन होता है जबकि करनाटक में 27.74% नारियल का उत्पादन होता है और तमिलनाडू में 24.85% नारियल का उत्पादन होता है तो सरवाधिक नारियल का उत्पादन केरल राज में किया जाता है लगबग 30.50 परसेंट नेस्ट परस की ओर चलते हैं अगला प्रस ने निम लिखित में से कौन सा राज इलाईची के उत्पादन के लिए पहचान नहीं रखता है विकल्प हैं केरल, करनाटक, तमिलनाडू, उडिसा तो फ्रेंट्स यदि इलाईची के लिए अगणिये राज देखें तो सरवाधिक केरल में इलाईची का उत्पादन किया जाता है उसके परस्चात करनाटक में, उसके परस्चात फिर तमिलनाडू में जबकि उडिसा में इलाईची का उत्पादन नहीं किया जाता तो इसका चौथा आंसर ठीक होगा ओडिसा अगला प्रशने मसालों का बागान कहा जाने वाला राज है विकल्प हैं करनाटक, केरल, महराष्ट, तमिल नाडू तो फ्रेंड्स केरल को मसालों का बागान कहते हैं यदि आपने पढ़ा होगा तो यूरोपिये जो भारत आये थे उनका सबसे महत्पूर्ण जो व्यापार था वो मसालों का व्यापार होता था और दच्छड भारत मसालों के व्यापार के लिए सरवाधिक उप्युक्त था तो इसका दोसा विकल्प होगा केरल नेस प्रेस्ट की ओर चलते हैं अगला प्रेस्ट है लॉंग प्राप्त होता है विकल्प हैं जड़ से तना से फल से पुस्प कली से तो फ्रेंड्स लॉंग जो है वो यूजीनिया केरियो फाई लेटा नामक सदा बाहर व्रच से प्राप्त होती है और यह पुस्प कली से प्राप्त की जाती हैं तो चौथा विकल्प ठीक होगा पुस्प कली से नेस प्रश्ट की ओर चलते हैं अगला प्रेस्ट है निम लिखित में से कौन एक सुमेलित नहीं है पहला जूट, पश्चिम मंगाल, तो जूट का सरवाधिक उत्पादन पश्चिम मंगाल में होता है, बिल्कुल ठीक विकल्प दे रखा है, चाय, असम, तो असम में चाय का उत्पादन किया जाता है, बिल्कुल ठीक है, रबर, केरल, सरवाधिक रबर का उत्पादन केरल रा गन्ना उत्पादन के लिए उत्तर प्रदेश जाना जाता है, ना कि करनाटक, तो चौथा विकल्प गन्ना करनाटक सुमेलित नहीं है, नेस्प्रष्ट की ओर चलते हैं, कौन सा मसाला भारत के काला सोना के रूप में जाना जाता है, पहला विकल्प है काली मिर्च, दूसरा इलाईची, तीसरा लौंग, चौथा केसर, तो फ्रेंड्स काली मिर्च को काला सोना कहा जाता है और गरम मसालों में काली मिर्च का इस्थान बहुत महत्पूर है अभी लास्ट परस्ट में हम लोगों ने चर्चा की थी कि यूरोपी जो भारत आये थे उनका प्रमुख जो व्यापार था वो गर्म मसालों का ही था और पहली बार जदी देखा जाए तो वास्को डिगामा जब भारत आया 1498 इस्वी में और जब वो यहां से लेकर के अपने देश पहुंचा तो पुर्तगालियों को भारत में व्यापार करने से 60 गुना अधिक लाभ हुआ था तो इसलिए पुर्तगालियों ने जब भारत में व्यापार करना की पॉलसी बनाई और फिर उसके पशचाट पुर्तगालियों के बाद डच आये रचों के बाद अंग्रेज आए अंग्रेजों के बाद फिर फ्रांसीसी आए चलिए नेस्ट प्रिश्ट की ओर चलते हैं कि अगला प्रस्टन है निम्न में से कौन सा प्रमख काजू उत्पादक राज्य है ऑप्शन है गोवा महराष्ट केरल करनाटक तो फ्रेंड्स सर्वाधिक काजू उत्पादन जो है महराष्ट में किया जाता है दो सो चपन दसमलो छे एक हजार टन का उत्पादन महराष्ट स्वैम अके ले करता है जबकि आंद्र प्रदेश का दूसरा इस्थान आता है और यहां 111 दसमलो तीन नो हजार टन का उत्पादन किया जाता है और उडिशा काजू उत्पादन में तीसरा इस्थान रखता है जहां जहां 93 दसमलो नो जीरो हजार टन का उत्पादन किया जाता है तो फ्रैंट्स इसका दूसरा विकल्प ठीक होगा महराष्ट अगले प्रष्ट की ओर चलते अगला प्रशन है भारत में एक मात राज जो केसर का उत्पादन करता है पहला विकल्प हिमाचल प्रदेश दूसरा असम तीसरा जम्मू कस्मीर चौथा मेगल है तो फ्रैंट्स भारत में एक मात राज जम्मू कस्मीर ऐसा है जहां केसर का उत्पादन किया जाता है तो तीसरा विकल्प ठीक होगा जम्मू कस्मीर नेस प्रष्ट की ओर चलते हैं अगला प्रश्ण है जूमिंग अथ्वा पैड़ा पदती क्या है विकल्प है जंगल काट कर सुखाने को छोड़ना रसाइनिक खाद का अत्यधिक्त योग सिचाई चौथा विकल्प है सूखी कास्ट तो फ्रैंट्स जूमिंग अथ्वा पैड़ा एक इस्थानांत्रित क् जहते है और जिसके लिए जंगलों को काट कर कृसि हे तु भूमी निकाल ली जाती है तो जंगल काट कर सुखाने को छोड़ना जूमिंग के अंतरगत या पैड़ा के अंतरगत ही किया जाता है तो पहला विकल्प ठीक होगा नेसपरस्टिक ओर चलते हैं जूमिंग खेती सरवाधिक होती है विकल्प है केरल करनाटक तमिल नाडू नागालेंड तो फ्रेंड्स जूमिंग खेती प्रमुख तोर प्यादी देखा जाए तो नागालेंड असम मेघाले अवनाचल प्रदेश इत्यादी राज्यों में की जाती है तो इसका चौथा विकल्प नागालेंड उपयुक्त होगा नेस्प्रस्ट की ओर चलते है अगला प्रस्टन है निम लिखित में से कौन एक सुमेलित नहीं है पहला विकल्प है पस्चमी घाट कुमारी दूसरा दच्छड पूर्वी राजिस्थान वालतरे वालतरे को फ्रेंड्स आप वात्रा भी कह सकते हैं यह जूमिंग की तरीके ही एक इस्थाना अंत्रित कृषि को अलग अलग छेत्रों में पुकारा जाता है पस्चमी घाट में इसे कुमारी कहते हैं दच्छड पूर्वी राजिस्थान में वालतरे या वात्रा कहते हैं उत्तर पूर्वी भारत जूम तो जूम भी एक पूमेलित दे रखा हैं तो इसका चौथा विकर्व ठीक होगा या कुछ और छेत्रों में जदी फ्रेंट्स देखें जैसे MP हो गया और आपका 36 गड़ हो गया MP और 36 गड़ में इस प्रिकार की खेती को दाहिया कहते हैं या दाहिया के इस्थान पे आप लोग बेवार भी कह सकते हैं बहुत यूज होता है या यहां पे इस्थानी भासा में इसे डिपा भी कहा जाता है तो MP और 36 गड़ की इस्थाना अंत्रिक जो खेती है उसे डाहिया बेवार या डिपा कहते हैं जैसे उडिसा की चर्चा की जाए तो उडिसा में इसे डाबी या पोलू या इस्थानी भासा में कोमन या कहीं कहीं ब्रंगा भी कहा जाता है तो अगले प्रेश्ट की ओर चलते है अगला प्रेश्ट नहीं राष्टिये केला अनुसंधान केंद्र इस्थित है विकल्प हैं तुरिची भुसावल सहारनपूर पूरे तो फ्रेंट्स राष्टिये केला अनुसंधान केंद्र उन्निस सो तिरा आंबे में तुरिची में इस्थापित किया गया था तो इसका पहला अंसर होगा तुरिची नेस्प्रस्ट की ओर चलते हैं अगला प्रशन है भारत का वहराज जो खाद्यान उत्पादन में आधिक्तम अंसदान करता है विकल्फ हैं तमिल नाडू, मदप्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश तो फ्रेंट्स यदि देखा जाएं उत्तर प्रदेश में सरवादिक खाद्यान उत्पादन होता है जो 16.81% है जबकि इसके पश्चात पंजाब में सरवादिक खाद्यान उत्पादन होता है दर्स दसमलो आठ साथ परसेंट इसके परश्चाथ मद्द प्रदेश में सरवादिक खाद्यान उत्पादन होता है दर्स दसमलो जीरो नौ परसेंट तो उत्तर प्रदेश नमबर एक पंजाब का दूसरा इस्थान वां MP तीसरा इस्थान रखता है तो इसमें चौथा विकल्प उत्तर प्रदेश ठीक होगा नेस्ट प्रस्ट क्यों चलते हैं अगला प्रस्ट है भारत का वहराज जो कपास, मुंफली, नमक एवं दूद के उत्पादन में प्रथम इस्थान है विकल्प हैं महराष्ट, पंजाब, राजस्थान, गुजरात तो फ्रेंड्स जदी देखा जाए कपास और मुंफली के लिए काली मिट्टी उपियुक्त होती है काली मिट्टी का सरवादिक परसंटेज महराष्ट में है और दूसरे इस्थान पे गुजरात में है तो कपास के लिए सरवादिक जाना जाता है महराष्ट लेकिन कपास और मुंफली दोनों की यदिबात की जाएगी तो गुजरात आएगा और उसके साथ साथ नमक दे रखा है तो गुजरात ये तटी ये छेत्रों में नमक का उत्पादन बहुत अच्छा होता है और दुग्द का उत्पादन पूछा है तो गुजरात में दुग्द का उत्पादन बहुत बहुत बहतर होता है नमबर एक पर तो इसका चौथा व चुकंदर, स्वीट पी, चना, अरहर और फरासबिन किसके अंतरगत आते हैं विकल्प है दूई पादप कुल, दूसरा त्री पादप कुल, तीसरा चतुस पादप कुल और पाचवां पंच पादप कुल तो फ्रेंट्स गन्ना, चुकंदर, स्वीट पी, चना, अरहर और फरासबिन जो है त्री पादप कुल के अंतरगत आते हैं तो इसका दूसरा विकल्प ठीक होगा, त्री पादप कुल तो आज ये अपना लास्ट प्रस्ता, अगले वीडियो में कुछ अन्य नए टॉपिक के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए सबी को थैंक्स, बेस्ट अफ लग